Hello students, maths exercise 2.2 class 5th। जो कल हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट किया था तो उसमें हमने एक टेबल की थी, इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन के लिए हमने ये टेबल की थी। तो आपको अगर ये टेबल दोबारा से समझनी है तो आप पीछे वाली वीडियो दोबारा से देख सकते हो। और इसी टेबल का यूज़ करके हम आज हम हमारा क्वेश्चन नंबर टू सोल्व करेंगे। Write the following in figure in international system. Write the following figure in international system. हमने क्या लिखना है, जो नीचे आ, आ, हमें जो इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग नंबर नेम दिया है हमने उसे फिगर्स में लिखना है। जैसा कि हमें टेबल में गिवन था हम उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। टेबल में ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, million, ten million and hundred million. इस टाइप से ही हम यहाँ पे इसके लिए फिगर बनाएँगे। क्वेश्चन नंबर टू का ए पार्ट सोल्व कर रहे हैं हम, ए पार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम आ, सबसे पहले इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग हमने सोल्व करना है। कौन सा सिस्टम लगाना है हमें, इंटरनेशनल सिस्टम। इंटरनेशनल सिस्टम में हम नंबर्स को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, सबसे पहले आता है हमारा ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, जैसा कि हमें टेबल में गिवन है ऐसे ही हम ले, लेते जा रहे हैं यहाँ पे हंड्रेड थाउजेंड, उसके बाद है million, ten million, hundred million. हाँ जी, आ, अब वंस अब हम स्टेटमेंट देखते हैं। Five hundred twenty two millions three hundred eighty three thousand two hundred nineteen. अब हम इस स्टेटमेंट को फिगर्स में लिखने जा रहे हैं। फाइव हंड्रेड ट्वेंटी टू मिलियंस यानी कि फाइव हंड्रेड, हंड्रेड के लिए हमें कितना दिया है फाइव, मिलियन में हंड्रेड के लिए हंड्रेड मिलियन हमें दिया है फाइव। उसके बाद twenty two millions, millions ten millions और मिलियंस के लिए हमें दिया है ट्वेंटी टू। स्टेटमेंट में गिवन है ट्वेंटी टू मिलियंस, तो ट्वेंटी टू आ जाएगा हमारा टेन मिलियंस और मिलियंस के लिए दोनों प्लेसेस पे हमारा टू एंड टू आएगा। Three hundred eighty three thousand, hundred thousand के लिए हमारा गिवन है थ्री हंड्रेड, उसके बाद eighty three thousand, ten thousand और टेन थाउजेंड प्लेस के लिए आएगा, टेन थाउजेंड प्लेस पे एट एंड थाउजेंड प्लेस पे three, then two hundred nineteen, hundred place के लिए टू, हंड्रेड प्लेस पे टू एंड लास्ट में है हमारा नाइनटीन, यानी कि टेंस प्लेस पे आएगा वन, वंस प्लेस पे नाइन। तो ये बन गया, ये बन गया इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग फिगर बनी है। इसको हम अगेन यहाँ पे दोबारा से लिखते हैं।
Five hundred twenty two millions three hundred eighty three thousand two hundred nineteen. अब कोमाज लगाएँगे, इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग कोमा लगते हैं। थ्री थ्री डिजिट के बाद हमारे कोमाज लगते हैं, इसके बाद कोई आगे डिजिट है नहीं तो कोमा नहीं लगाएँगे। तो इस टाइप से हम इसको लिखेंगे। नेक्स्ट बी पार्ट सोल्व करेंगे। बी पार्ट में क्या दिया, स्टेटमेंट गिवन है three hundred millions seven hundred thousand four hundred sixty, ये हमें गिवन है तो हम यहाँ पे भी लिखेंगे इंटरनेशनल सिस्टम के according ones, tens, hundred, thousand, ten thousand तक इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग और इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग टेन थाउजेंड तक हमारा सेम जाता है। उसके बाद क्या होता है, इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग आ जाता है hundred thousand, million, ten million, hundred million. अब हम देखते हैं three hundred million, three hundred million यहाँ पे गिवन है, यानी कि हंड्रेड प्लेस के लिए आएगा हमारा हंड्रेड मिलियन प्लेस के लिए थ्री, थ्री हंड्रेड मिलियन, यानी कि मिलियन, टेन मिलियन और मिलियन पे के लिए कोई भी डिजिट यहाँ पे गिवन हमारे लिए नहीं है तो हम लिखेंगे जीरो एंड जीरो। देन क्या दिया है seven hundred thousand, seven hundred यानी कि हंड्रेड प्लेस के लिए seven, seven hundred thousand place पे सेवन, सेवन हंड्रेड के बाद थाउजेंड यानी कि टेन थाउजेंड के लिए भी जीरो है और थाउजेंड के लिए भी जीरो है। कोई डिजिट यहाँ पे हमें गिवन नहीं है, कोई नंबर गिवन नहीं है। तो उसके बाद है फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड यानी कि हंड्रेड प्लेस के लिए four, four hundred sixty, sixty मतलब टेंस प्लेस के लिए सिक्स एंड वंस प्लेस के लिए जीरो बन गया सिक्सटी। ये बन गया three hundred million seven thousand four hundred sixty. दोबारा से हम फिगर लिख रहे हैं यहाँ पे, तो ये फिगर बन गई हमारे इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग। कॉमास पुट करेंगे हम थ्री थ्री डिजिट के बाद। इसके बाद सी एंड डी पार्ट आप खुद से ट्राई करोगे। Thank you.